Hello everyone, welcome to our channel. तो आज हम पढ़ने जा रहे हैं क्लास थर्ड की इंग्लिश की आपकी एक poem the balloon man. Balloon man man हम उसे कहते हैं जो बैलून बेचता है। सो ये पोएम किसके बारे में है? एक बैलून मैन के बारे में और साथ में एक बच्चे के बारे में। और इस पोएम में हम पढ़ने जा रहे हैं कि बैलून्स कैसे होती हैं, किस तरह के होती हैं। तो जैसे कि पहले हमें थोड़ी जितनी नॉलेज है पहले वो बताते हैं। तो बैलून्स हमें पता है कि अलग अलग कलर्स में होते हैं, बहुत ही ब्यूटीफुल होते हैं। दो तरह के बैलून्स होते हैं, एक तो जो नीचे आते हैं और एक ऊपर जाने वाले बैलून्स। जो ऊपर जाते हैं उनमें क्या होती है, गैस होती है। अभी नेम नहीं बताऊंगी, आप इतना ही समझो कि गैस होती है जो उन्हें ऊपर जाने में हेल्प करती है। चलो ये पोएम पढ़ना शुरू करते हैं। He always come on market days and holds balloons, a lovely bunch, and in the market square he stays and never seem to think of lunch. They are red, purple, blue and green, and when it is a sunny day, the carts and the people get between. You see them shining far away. And some are big and some are small, all tied together with a string. And if there is a wind at all, they tug and tug like anything. Someday, perhaps, they will let he will let them go, and we shall see them sailing high and stand and watch them from below. They would look pretty in the sky. तो ये थी आपकी पोएम। अब हम इसका मीनिंग समझते हैं। तो जो बैलून मैन है वो मार्केट डेज में वहाँ पर खड़ा होता है, उसके पास बैलून्स होते हैं। लवली बंच, बंच मतलब कि गुच्छा, ग्रुप होता है किसी चीज़ का, तो वो होता है बंच। जिसे लास्ट हमने चैप्टर में पढ़ा था कि स्कूल ऑफ फिश, तो मतलब कि जैसे फ़िश बहुत सारे ग्रुप में थी तो उसे हम स्कूल कहते हैं। वैसे ही अगर बैलून्स हमारे पास एक से ज़्यादा होते हैं तो उसे हम कहते हैं बंच ऑफ बैलून्स। कहाँ पर वो खड़ा होता है? मार्केट स्क्वायर में। और वो जब वहाँ पर खड़ा होता है, अपना काम कर रहा होता है, ऐसा लगता ही नहीं है कि उसे खाना खाना है। क्यों? क्योंकि उसे होता है कि मतलब वो घर जाकर खाना खाएगा, अभी उसे बैलून बेचने हैं, तो इसलिए वो लंच के लिए सोचता ही नहीं है। आगे बताया है कि जो उसके पास बैलून्स है वो रेड है, पर्पल है, ब्लू है, ग्रीन है। और जब सनी डे होता है, मतलब कि स्काई एकदम क्लियर होता है, कोई बादल नहीं होते, एकदम सन निकला होता है और धूप अच्छे से आ रही होती है, इतनी ज़्यादा भीड़ भाड़ हो जाती है वहाँ पर कि जो कार्ड्स होते हैं और लोग होते हैं इतने सारे हो जाते हैं, पर फिर भी जो वो होते जो बैलून्स होते हैं वो शाइन कर रहे होते हैं और दूर से ही आपको वो शाइन करते हुए दिख रहे होते हैं। फिर आगे बताती हैं कि उनमें से कुछ छोटे हैं, कुछ बड़े हैं और उन सबको ही एक धागे के साथ बागा बांधा हुआ है। स्ट्रिंग मतलब कि धागा।
या फिर किसी भी बांधने की चीज़। फिर उसके बाद जैसे ही विंड आती है, हवा आती है, वो क्या करते हैं, वो ऐसे ऊपर नीचे होना शुरू हो जाते हैं। टग मतलब कि जैसे अगर आप काइट को फ्लाई करवाते हो, काइट आप उड़ाते हो, तो क्या होता है, जैसे आप उसको ऐसे थोड़ा थोड़ा पीछे खींच रहे होते हो ना, जब उसकी आगे कर रहे होते हो धागे से, थ्रेड से, उसको कहते हैं ट्रक टग। जैसे कि रस्साकशी आप खेलते हैं टग ऑफ वॉर, उस पर हम रस्सी को बार बार आगे पीछे से खींच रहे होते हैं ना, उसको कहते हैं टग। तो जब हवा आती है तो लगता है कि वो टग कर रहे हैं। उसके बाद एक दिन शायद ऐसा भी हो सकता है कि वो उन्हें छोड़ दे और फिर हम उन्हें देखेंगे आसमान में उड़ता हुआ। और फिर जब हम उन्हें नीचे से देखेंगे वो बहुत ही प्रीटी लगेंगे। सेलिंग एक हम यूज़ करते हैं बोट के लिए, जब बोट पानी में चलती है उसको हम सेलिंग कहते हैं। पर यहाँ पर सेलिंग का मतलब है कि जो हवा में उड़ रही है चीज़, तो वो बहुत ही प्रीटी लगेंगे जब हम उन्हें नीचे से देखेंगे। ये रहे आपके पॉइंट। अब हम पढ़ते हैं न्यू वर्ड्स। फर्स्ट है बंच। बंच मतलब कि a group of balloons. Square मतलब कि मार्केट का सेंटर जहाँ पर वो खड़ा था, तो स्क्वायर मीन्स सेंटर। सनी मतलब कि जिस दिन बहुत ही ज़्यादा धूप होती है। टग मतलब कि खींचना। आगे करते हैं question answer. Reading is fun. Where does the balloon man stand? तो बैलून मैन कहाँ पर खड़ा हुआ था? मार्केट स्क्वायर में। Second question, what happens to the balloons when there is a wind? तो जब विंड आती है वो टग करने लगते हैं। थर्ड है, what does the child like to see in see the balloon man to do? तो बच्चा देखना चाहता था कि जब बैलून मैन उन्हें छोड़ दे तो वो आसमान से में कितने उड़ते हुए कितने प्यारे लगेंगे। तो वो चाहता था कि बैलून मैन उन बैलून्स को छोड़ दे। अब हम इनके आंसर इंग्लिश में लिखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन का answer, the balloon man stands at the market square. Second answer, when there is a wind the balloons tug powerfully in the air. Third question answer, the child likes to see the balloons man releasing all the balloons free in the sky. आगे अब यहाँ पर आपको वर्ड बिल्डिंग का दिया हुआ है, तो यहाँ पर आपको उल्टे करके दिए हुए हैं, जंबल किए हुए हैं, आपको इनको ठीक करके बनाना है। तो यहाँ पर हो जाएगा बैलून्स, सेकंड यहाँ पर हो जाएगा लंच, यहाँ पर हो जाएगा ब्लू, यहाँ पर हो जाएगा पीपल, और यहाँ पर हो जाएगा बिलो, और यहाँ पर हो जाएगा कार्ट। उसके बाद यहाँ पर नीचे यहाँ पर हमें बॉक्स दिया हुआ है, उसमें से भी हमें इन सबको डालना है। सो फर्स्ट वाला, इस वाले में आ जाएंगे wind, sky and grass, food, यहाँ पर आएगा turnip, rice and pineapple. Okay, अब आगे कलर, तो कलर पे आ जाएगा green, purple, white and yellow. This is all for today's video. Thank you.